नमस्कार बच्चों, हम लोग अलंकार प्रकरण पढ़ रहे हैं और आपके अलंकार प्रकरण में काव्य दीपिका अष्टम शिखा स्नातक प्रथम वर्ष के पाठ्यक्रम में संदर्भ ग्रंथ के रूप में जो है वो निर्दिष्ट है। वहीं से हम लोग अलंकार के लक्षण और उदाहरणों को क्रमशः देख रहे हैं। इस क्रम में हमने शब्दालंकार देखे हैं, जिसमें अनुप्रास, यमक और श्लेष अलंकार उभयालंकार के रूप में देखा और उसके पश्चात उपमा अलंकार हमने देखा। अगला जो अलंकार है वो आपका मालोपमा। आप नाम देखें अलंकार का तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएगी। माला उपमा यानी उपमाओं की माला। माला का मतलब है जहाँ एक से ज़्यादा मोती एक सूत्र में पिरोए हुए होते हैं तो वो माला होती है। तो जहाँ एक से ज़्यादा उपमाएँ एक सूत्र में पिरोई रहती है तो मालोपमा अलंकार है। जहाँ पर एक उपमेय होता है लेकिन उसके उपमान बहुत सारे होते हैं तो वहाँ मालोपमा अलंकार होता है। तो उसके लक्षण के लिए देखें आप, मालोपमा यद एकस्य उपमानम बहुदृश्यते। तो मालोपमा मालोपमा अलंकार वहाँ होता है यत जो एकस्य एक के उपमानम बहु बहु उपमानम, बहुत सारे उपमान दृश्यते देखे जाते हैं। तो जहाँ एक के बहुत सारे उपमान देखे जाते हैं वो मालोपमा अलंकार होता है। यानी कि जहाँ एक उपमेय के बहुत सारे उपमान होते हैं वो मालोपमा अलंकार होता है। जैसे कालिदास के अभिज्ञान शाकुंतल में शकुंतला की प्रशंसा करते हुए कालिदास जो है वो अनाघ्रातम पुष्पम किसलयम अलूनम करुहे अनाविद्धम रत्नम मधुनवम अनास्वादित रसम और इस तरीके से वो बहुत सारी उपमाएँ देते हुए अखंडम पुण्यानाम फलमुच तद्रूपमनघम न जाने भोक्तारम कम यह समुपस्थास्यति विधि, इस प्रकार से कहते हैं। तो शकुंतला कैसी कैसी है, बहुत सारी मतलब जो है उपमाएँ वहाँ पर दी गई है। तो जहाँ एक उपमेय होता है और उपमान बहुत सारे होते हैं तो वहाँ पर जो है मालोपमा अलंकार होता है। तो जो है एक उपमेय के अनेक उपमानों के संबंध होने पर या एक उपमेय की अनेक बहुत सारे उपमान दिए जाने पर मालोपमा अलंकार होता है। जैसे कि यहाँ आप देखें, उदाहरण के लिए देखें कि प्रभा महत्या शिखयेव दीपः त्रिमार्ग एव त्रिदिवस्य मार्गः संस्कारवत्येव गिरा मनीषी तया स पूतश्च विभूषितश्च। तो यहाँ जो है, यहाँ उदाहरण दिया जा रहा है कि हिमालय इस एक उपमेय के, है ना, हिमालय जो उपमेय है उस एक उपमेय के बहुत सारे उपमान यहाँ पर दीपक और मार्ग और मनीषी दिए गए हैं। तो यहाँ पर उपमेय एक है और उपमान जो है वो बहुत सारे हैं। तो हिमालय जो है वो क्या हुआ, पवित्र हुआ और सुशोभित हुआ। हिमालय किससे पवित्र हुआ? पार्वती से सुशोभित हुआ। तो पार्वती से हिमालय वैसे ही सुशोभित हुआ जिस प्रकार से स्वर्ग का मार्ग सुशोभित होता है, जिससे दीपक सुशोभित होता है, जिससे जो है विद्वान सुशोभित होता है। इस तरीके से यहाँ पर जो है बहुत सारे उपमान हैं। तो यहाँ उदाहरण को अगर हम देखेंगे तो हमको समझ में आएगा, प्रभा महत्या शिखया दीपः इव। तो प्रभा महत्या अत्यधिक प्रभावशाली, महत्या प्रभा, तो बहुत सारी, बहुत महान प्रभा के द्वारा यानी कांति के द्वारा, और शिखया शिखा से, तो बहुत अधिक कांति से युक्त शिखा के द्वारा, यानी ऐसी शिखा, ऐसी लो जो बहुत तीव्र है या बहुत महान है, ऐसी शिखा से दीपक दीपक सुशोभित होता है। यानी दीपक की लो अगर बहुत स्वस्थ होती है और महान होती है, अच्छी होती है, यानी कि वो कमज़ोर नहीं होती, तब शक्तिशाली शिखा से जैसे दीपक सुशोभित होता है। और त्रिमार्गया त्रिदिवस्य मार्गः इव, त्रिमार्गया, त्रिमार्गा कहते हैं गंगा को, तो त्रिमार्गया तृतीया का एक वचन है, त्रिमार्गया गंगा के द्वारा त्रिदिवसीय मार्ग, त्रिदिव यानी स्वर्ग का मार्ग जो है, त्रिदिवसीय मार्ग स्वर्ग का जो मार्ग है, इव जैसे सुशोभित होता है। और संस्कारवत्या गिराह संस्कार युक्त वाणी के द्वारा मनीषी इव मनीषी की तरह तया उस पार्वती के द्वारा स वह वह कौन? हिमालय, पूतश्च पवित्र हुआ, विभूषितश्च और सुशोभित हुआ। हिमालय एक साथ न केवल पवित्र हुआ बल्कि सुशोभित भी हुआ। तो उस पार्वती के तपस्या करने से वो हिमालय पर्वत पवित्र भी हो गया और सुशोभित भी हो गया। तो यहाँ पर जो है एक उपमेय है हिमालय पर्वत और उसके उपमान जो है वो बहुत सारे हैं। तो जो है एक क्रिया हो रही है कि पार्वती के द्वारा हिमालय पवित्र हो रहा है और सुशोभित हो रहा है। किस प्रकार सुशोभित हो रहा है वो बता रहे हैं कि जैसे शिखा से, शिखा कैसी? महत्या प्रभाव, बहुत महान कांति वाली, महान चमक वाली, यानी तीव्रता से युक्त, स्वास्थ्य से युक्त, जिसे कहें कि दीप शिखा के द्वारा दीप दीपक त्रिमार्ग यहाँ त्रिदिवसीय मार्ग इव गंगा के द्वारा स्वर्ग के मार्ग की तरह, संस्कारवत्या गिरा मनीषी इव संस्कार युक्त वाणी के द्वारा मनीषी जैसे सुशोभित होता है, वैसे तया उस पार्वती के द्वारा स वह हिमालय पूतश्च विभूषितश्च वो पवित्र भी हुआ और सुशोभित भी हुआ। जैसे महान कांति से कांति से युक्त शिखा से दीपक पवित्र भी होता है, सुशोभित भी होता है। गंगा के द्वारा त्रि, त्रिदेव का मार्ग यानी कि जो स्वर्ग का मार्ग है वो पवित्र भी होता है और सुशोभित भी होता है। यानी गंगा पवित्र भी करती है और गंगा सुंदर भी लगती है, तो वो स्वर्ग के मार्ग को न केवल पवित्र करती है बल्कि उसको, उसकी शोभा को भी बढ़ाती है। और संस्कार युक्त वाणी जो है वो विद्वान को पवित्र भी करती है और उसको सुशोभित भी करती है। दीपक की कांति दीपक को पवित्र भी करती है और सुशोभित करती है। उसी प्रकार से पार्वती हिमालय को पवित्र भी करती है और सुशोभित भी करती है। तो यहाँ जो है एक उपमान है पार्वती के द्वारा हिमालय का पवित्र होना और सुशोभित होना, ओ सॉरी उपमेय है और उसके बहुत सारे उपमान है। महान कांति के द्वारा शिखा का महान कांति से युक्त शिखा के द्वारा दीपक का पवित्र होना और सुशोभित होना, गंगा के द्वारा स्वर्ग के मार्ग का पवित्र होना और सुशोभित होना, संस्कार युक्त वाणी के द्वारा विद्वान का पवित्र होना और सुशोभित होना, उसी प्रकार से पार्वती के द्वारा हिमालय का पवित्र होना और सुशोभित होना। तो इस तरीके से जो है एक साधारण धर्म है पवित्र होना और सुशोभित होना। तो ये जो इसके बहुत सारे उपमेय जो है है यहाँ पर, सॉरी बहुत सारे उपमान है एक उपमेय के। तो हिमालय के जो है दीपक है, मार्ग है, मनीषी, ये उपमान है। और जो है मालोपमा अलंकार में उपमेय एक होता है, उपमान बहुत सारे होते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है मालोपमा अलंकार है। तो जहाँ पर एक उपमेय के बहुत सारे उपमान होते हैं वहाँ मालोपमा अलंकार होता है। जहाँ उपमेय एक होता है, उपमान बहुत सारे होते हैं तो मालोपमा अलंकार होता है। तो इस उदाहरण के द्वारा हमने इसको समझा है। तो इस प्रकार से यहाँ मालोपमा अलंकार है। अगला जो अलंकार है वो है व्यतिरेक अलंकार। व्यतिरेक अलंकार क्या कहता है? उपमानाद यद अन्यस्य व्यतिरेकः स एव सः। उपमानात्, उपमान की अपेक्षा, उपमान की तुलना में, तुलना में पंचमी आती है तो विभक्तेश्च, तो उपमान की तुलना में अन्य से जो दूसरा है, तो उपमान के अलावा दूसरा क्या है? उपमेय। दो ही चीजें हैं यहाँ, एक उपमेय होता है, एक उपमान होता है, और दोनों के बीच में एक साधारण धर्म होता है और उसका साधारण धर्म को कहने के लिए एक उपमावाची शब्द होता है। तो ये चार चीज़ें प्रत्येक अलंकार के गर्भ में होती है, मूल में होती है, और इस उपमेन, उपमेय और उपमान के संबंध के आधार पर ही अलंकार का स्वरूप, उसका नाम, उसका विधान, उसकी विधा जो है वो बदल जाती है। तो यहाँ पर जब हम उपमा को देख रहे थे, मालोपमा को देख रहे थे, तो वहाँ पर क्या हो रहा था कि जो उपमेय है वो उपमेय की तुलना की जा रही है किसी साधारण धर्म वाले उपमान के साथ, और वो सुंदर तुलना की जा रही है, स्पष्ट तुलना की जा रही है, वहाँ उपमा अलंकार है। लेकिन यदि उपमान की अपेक्षा उपमेय का व्यतिरेक हो जाता है, यानी कि वो बढ़ जाता है, सामान्य रूप से।
उपमान बढ़कर के होता है उपमेय से, यानी नायिका का मुख और चंद्रमा, नायिका का मुख और कमल, तो जो जिससे तुलना की जा रही है वो ज़्यादा सुंदर होता है। लेकिन अगर उपमान की तुलना में उपमेय जो है वो बढ़ जाता है तो स एव स वही वह होता है, यानी कि जहाँ बढ़ जाता है उपमान की तुलना में अन्य का जो व्यतिरेक होता है स एव स वही वह अलंकार होता है। तो जैसे कि दिशि मंदायते तेजो दक्षिण श्याम रवे अपि तस्याम एव रघुः पांड्याः प्रतापम विषेहिरे। तो यहाँ जो है कह रहे हैं कि दिशि दिशा में, कौन सी दिशा में? दक्षिण श्याम दिशि, दक्षिण दिशा में, दोनों में सप्तमी है, दक्षिण श्याम दिशि, दक्षिण दिशा में रवे अपि सूर्य का भी तेजः तेज मंदायते मंद हो जाता है। दक्षिण दिशा में सूर्य का तेज भी मंद हो जाता है और तस्याम एव उसी दिशा में रघु प्रतापम, रघु के प्रताप को पांड्याः जो पांडे वंश के जो लोग हैं वो रघु रघु के प्रतापम प्रताप को पांड्याः प्रतापम न विषय हरे। यहाँ पर जो है न जो है वो छूट गया है, एक बार आप इसको न को लगा लें यहाँ पर, प्रतापम न विषय हरे। तस्याम एव उसी दिशा में रघु प्रतापम, रघु के प्रताप को पांड्याः पांडे वंश के जो लोग हैं, जो राजा हैं, उन्होंने न विषय हरे जो है वो उसका जो है जिसे कहें कि उसका सहन नहीं कर सके, यानी उस रघु के प्रताप को वो पांडे वंश के जो राजा हैं वो सहन नहीं कर सके। तो यहाँ पर जो है न जो है वो छूट रहा है, उस न को आप देखें, न यहाँ पर छूट रहा है, इसको न को आप लिख लें यहाँ पर, प्रतापम न विषय हरे, तो रघु के प्रताप को वो सहन नहीं कर सके। तो दक्षिण श्याम दिशि, दक्षिण दिशा में रवे अपि, रवि का भी सूर्य का भी तेजः तेज मंदायते मंद हो जाता है। तस्याम एव उसी दिशा में रघु प्रतापम, रघु के प्रताप को, राजा रघु के प्रताप को पांड्या पांडे वंश के जो राजा हैं वो न विषय हरे सहन नहीं कर सके। तो इस प्रकार से यहाँ पर व्यतिरेक अलंकार है, क्योंकि यहाँ पर जो उपमेय है वो वो क्या है यहाँ पर सूर्य है। सूर्य क्या है? उपमेय है। और रघु का प्रताप क्या है?
सॉरी, रघु का प्रताप जो है वो उपमेय है और सूर्य जो है वो उपमान है। लेकिन सूर्य तो मंद पड़ जाता है दक्षिण दिशा में, लेकिन रघु का प्रताप वहाँ भी मंद नहीं पड़ता है। इसका मतलब सूर्य की तुलना में रघु का प्रताप जो है वो उसका व्यतिरेक हो गया है, यानी कि वो बढ़ गया है। तो उपमान की अपेक्षा उपमेय के गुणों को अधिक होना जहाँ कहा जाता है वहाँ व्यतिरेक अलंकार होता है। जैसे यहाँ पर जो है कह रहे हैं कि दक्षिण, जहाँ दक्षिण दिशा में सूर्य का तेज भी मंद पड़ जाता है, उसी दक्षिण दिशा में पांड्य वंश के जो राजा हैं वो रघु के प्रताप को सहन नहीं कर सके। तो यहाँ पर जो है जो उपमान है सूर्य, उसकी तुलना में उपमेय जो रघु है उसके शौर्य, उसके प्रताप का व्यतिरेक यानी कि उसका आधिक्य यानी कि उसका ज़्यादा होना और सूर्य के तेज का मंद होना, इस प्रकार का वर्णन किया गया है। तो ये व्यतिरेक अलंकार है। तो रघु उपमेय है और सूर्य उपमान है, लेकिन रघु का प्रताप जो है वो सूर्य की तुलना में बढ़कर के है, क्योंकि जहाँ सूर्य का तेज मंद पड़ जाता है वहाँ भी रघु का तेज मंद नहीं पड़ता है। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि उपमान की तुलना में उपमेय, उपमान अर्थात सूर्य, सूर्य की तुलना में उपमेय यानी कि रघु का जो तेज है उसका यहाँ पर अधिकता से वर्णन किया गया है, इसलिए यहाँ पर जो है वो व्यतिरेक अलंकार है। तो व्यतिरेक अलंकार कहता है उपमान की तुलना में जब उपमेय का व्यतिरेक हो जाता है, यानी जब उपमान की तुलना में उपमेय ज़्यादा हो जाता है, तो सामान्यतया क्या होता है, उपमान उपमेय से बढ़ कर के होता है, लेकिन जब उपमेय उपमान से बढ़ कर के हो जाता है यानी कि जब उल्टा हो जाता है, तब वो व्यतिरेक अलंकार होता है। तो यहाँ सूर्य का तेज रघु के तेज की तुलना में कम पड़ गया तो वहाँ पर जो है व्यतिरेक अलंकार हो गया। यानी इस तरीके से वर्णन किया है कि रघु का तेज सूर्य के तेज से भी बढ़कर के है, इसलिए यहाँ पर जो है वो व्यतिरेक अलंकार है। आज के लिए इतना ही देखेंगे, आगे के व्याख्यान में हम अगले जो हमारे अलंकार हैं उनको देखेंगे। धन्यवाद।